हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बहुत ही बेहतरीन वीडियो है आपके लिए। इस वीडियो में दोस्तों हम पर्यावरण के 350 वन लाइनर क्वेश्चंस करने वाले हैं, जो आपके UP TET के एग्ज़ाम के लिए, जो आपका 23 जनवरी 2022 को एग्ज़ाम है, उसमें जो आपका पेपर वन होता है, उसमें जो evs के क्वेश्चन पूछे जाते हैं 30, उसमें पर्यावरण का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है दोस्तों। और ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए 100% इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। 2021 तक जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं जिनमें पर्यावरण के क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं, सारे के सारे क्वेश्चंस मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूं। आपको इस वीडियो को दोस्तों लास्ट तक पूरा देखना है। पूरा वीडियो देखने के बाद आपके ये जो साढ़े तीन सौ क्वेश्चन जो तैयार होंगे, उनसे अलावा क्वेश्चन पर्यावरण में आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को जोर शोर से। लेकिन दोस्तों पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जैसे आपको डेली नोटिफिकेशन हमारे चैनल पर आने वाले वीडियो को मिल जाए और आपकी बेहतरीन तैयारी हो सके। तो चलें दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भरतपुर में स्थित पक्षी अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान का नाम है, तो उसका नाम क्या है? केवलादेव घा, घाना राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बहुत ही सिंपल है, असम। असम में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। भारत में कंजली आर्द्र भूमि क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों भारत में कंजली आर्द्र भूमि क्षेत्र पंजाब राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत की जैव विविधता के संदर्भ में Ceylon frogmouth, coppersmith barbet, grey cheeked minivet और व्हाइट थ्रोटेड रेस्टॉर्ड क्या हैं? तो ये सारे के सारे दोस्तों पक्षी हैं, इनको अच्छे से याद रखिएगा। एक पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न घटकों से होकर पोषक तत्वों का गुजरना क्या कहलाता है? तो दोस्तों एक पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न घटकों से होकर पोषक तत्वों का गुजरना जैव भू रासायनिक चक्र कहलाता है। बहुत ज़्यादा UP TET में क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, जनवरी 2020 में उत्तर प्रदेश में कितने और स्थलों को रामसर साइट में शामिल किया गया? तो दोस्तों छः छः स्थलों को रामसर साइट में शामिल किया गया। अगला प्रश्न है कि जीवाश्म ईंधनों में एकमात्र ऊर्जा का चरम स्रोत कौन सा है? तो वो सूर्य है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का चौथा सत्र यूएनईए जो फोर है कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये नैरोबी केन्या में आयोजित किया गया। वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? Most important question UP TET के लिए, क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल दोस्तों वायुमंडल की सबसे निचली परत है। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? 1972।
most important question है दोस्तों, इसको याद रखिएगा, 1972 में लागू किया गया। भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष किस वर्ष में अधिनियमित किया? तो दोस्तों वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया, इसका याद रखिए तो 1980 अधिनियमित करने की बात करी जा रही है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन से ऐसे सर्वाधिक संभावनीय स्थान हैं जहां कस्तूरी मृग अपने प्राकृतिक आवास में मिल सकता है? तो वो कौन कौन से हैं? अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान में। ठीक है, चलें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान, तो दोस्तों जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोमर्डा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो दोस्तों गोमर्डा वन्यजीव अभ्यारण्य रायगढ़ जनपद छत्तीसगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एम स्लिपेस शब्द कभी-कभी समाचार पत्रों में किस संदर्भ में देखा जा सकता है? तो ये देखा जा सकता है दोस्तों बाघ अभ्यारण्यों का रख रखाव से संबंधित। अगले प्रश्न की ओर आते हैं, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक और यूरेनियम में से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो इसमें आप देख रहे हो ये जो यूरेनियम है दोस्तों ये जीवाश्म ईंधन नहीं है। अगले प्रश्न पे आते हैं, मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण क्या कहलाता है? ये भी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण कहलाता है, इसे याद रखिएगा। हरित गृह प्रभाव ग्रीन हाउस इफेक्ट के अभाव में भू सतह का औसत तापमान होगा, तो दोस्तों भू सतह का जो औसत तापमान होगा 180 डिग्री सेल्सियस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा के लिए कौन से पर्यावरण प्रदूषण उत्तरदायी होते हैं? तो नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, इन दोनों को बहुत अच्छे से याद रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये लंदन में स्थित है। क्या याद रखेंगे? लंदन में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किस प्रदेश में रेंडियर पाया जाता है? UP TET में देखिए पूछा गया 2019 में, तो दोस्तों टुंड्रा प्रदेश में रेंडियर पाया जाता है, एक प्रकार का पशु है। जनसंख्या के आकार से बृहत्तम महाद्वीप कौन है? तो दोस्तों कौन है? एशिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, UP TET में आया हुआ। रेगिस्तानी ओक नाम का एक पड़ है, पेड़ है जो पाया जाता है, ये देखिए सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, आप भली बात इससे परिचित होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल कौन सा होता है? तो दोस्तों सौर ऊर्जा जो होती है वो पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रेटिंग स्केल में कौन सी तकनीकी का उपयोग किया जाता है? सीटेट 2019 में पूछा गया। तो दोस्तों याद रखें, रेटेड रेटिंग स्केल में जांच सूची तकनीकी का प्रयोग किया जाता है। ओके, चलिए सुनामी की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? तो दोस्तों समुद्र के भीतर उत्पन्न होने वाले भूकंप से सुनामी की उत्पत्ति होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। भारत का जलीय प्राणी कौन है? गंगा का डॉल्फिन। Most important question. समुद्री राष्ट्रीय पार्क कहाँ अवस्थित है? दोस्तों कच्छ की खाड़ी में। बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मानव जनित जीवोम का एक उदाहरण बताइए। दोस्तों मानव जनित जीवोम का एक उदाहरण है फसली भूमि। मानव जनित जीवोम का एक उदाहरण है फसली भूमि, इसे याद रखिएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, एलिफेंटा द्वीप अवस्थित है। UP TET में देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, मुंबई तट पर। मुंबई तट पर एलिफेंटा द्वीप स्थित है। अगले प्रश्न पे आइए, अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? कई बार क्वेश्चन आपके लिए पूछा गया है, 22 अप्रैल को मनाया जाता है। किस दुर्लभ उपलब्धि के लिए वैश्विक 500 पुरस्कार दिया जाता है पर्यावरण संरक्षण के लिए? दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा कि किस दुर्लभ उपलब्धि के लिए वैश्विक 500 पुरस्कार दिया जाता है पर्यावरण संरक्षण के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं कि दक्षिण गंगोत्री क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दक्षिण गंगोत्री क्या है। तो दोस्तों दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र है। कई बार ये मैं आपको बता चुका हूँ। अगला प्रश्न देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है। दोस्तों ये सतत विकास लक्ष्य से संबंधित है, इसे याद रखिएगा। अगले प्रश्न पे आइए, पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सी टेट के लिए और UP TET में भी पूछा जा सकता है। मैना, मैना दोस्तों झटके से अपनी गर्दन पीछे मोड़ लेती है, जबकि उल्लू 360 डिग्री पर अपनी गर्दन मोड़ लेता है। अगला प्रश्न देखिए, वन्य जीवों एवं प्र-, प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण हेतु कन्वेंशन का 13वां सम्मेलन कब और कहां संपन्न हुआ? तो दोस्तों प्रजातियों के संरक्षण हेतु कन्वेंशन का 13वां सम्मेलन 17 से 22 फरवरी 2020 गांधीनगर गुजरात में संपन्न हुआ, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खनिज तेल के अनु सनि-, खनिज तेल के अनुकल्पों के रूप में औषधि वाले पौधों के रूप में बायोसाइड औषधियों एवं अन्य उत्पादों के रूप में और नए पौधों के रूप में किसका महत्व है? तो जैव विविधता का महत्व है, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि जैविक एवं अजैविक संगठनों के मध्य बिचौलिया का कार्य करते हैं। तो दोस्तों उनको वियोजक भी बोलते हैं या उत्पादक भी बोलते हैं, दोनों आपको ऑप्शन में मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि कौन एक हरित ग्रह गैस नहीं है? तो दोस्तों अगर ऑक्सीजन ऑप्शन में आ जाए तो ऑक्सीजन एक हरित ग्रह गैस नहीं है, इस बात को अच्छे से आपको याद रखना है। ऊपरी वायुमंडल की ओजोन परत का क्षरण किससे हो रहा है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC। तो इससे क्या हो रहा है, ऊप वायुमंडल में वायुमंडल की ओजोन परत का क्षरण हो रहा है। अगले प्रश्न पे आइए, पर्यावरण में निर्मुक्त हो जाने वाली सूक्ष्म कणिकाओं के विषय में अत्यधिक चिंता क्यों है? तो दोस्तों पर्यावरण में निर्मुक्त हो जाने वाली सूक्ष्म कणिकाओं के विषय में अत्यधिक चिंता इसलिए है, ये समुद्री परितंत्रों के लिए हानिकारक हो सकती हैं, इसलिए चिंता है। अगले प्रश्न को देखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इकोलॉजी पारिस्थितिकी शब्द को देने वाले कौन थे? अर्नेस्ट ई हैकल, इनका नाम बहुत ज़्यादा UP TET के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, पाखुई वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको लगा लीजिए। पाखुई वन्य जीव अभ्यारण्य दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय अनूप मृग मतलब बारहसिंघा की उस प्रजाति जो पक्की भूमि पर फलती फूलती है और केवल घास भक्षी है, के संरक्षण के लिए कौन सा संरक्षित क्षेत्र प्रसिद्ध है? तो दोस्तों कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, याद रखिएगा कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी कब और कहाँ स्थापित किया गया? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नीरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। उन्नीस सौ अट्ठावन नागपुर में, उन्नीस सौ अट्ठावन नागपुर में। अगले प्रश्न पे आइए, भारत का सबसे पहला जैविक खेती पर आधारित राज्य कौन सा है या दुनिया का पहला सौ प्रतिशत जैविक खेती वाला राज्य है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सिक्किम, भारत का सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि रेड डाटा बुक किससे संबंधित है? ये तो बहुत ज़्यादा UP TET का फेमस क्वेश्चन है, विलुप्त के करीब जीव से संबंधित है दोस्तों रेड डाटा बुक। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, एम एस स्वामीनाथन। दोस्तों एम एस स्वामीनाथन एक कृषि वैज्ञानिक थे। UP TET 2018 में क्वेश्चन पूछा गया, इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। बाकी सारे क्वेश्चन UP TET के मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर बहुत बार करा चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, हरित ग्रह प्रभाव क्या है? दोस्तों जो वैश्विक तापमान में वृद्धि हो रही है वही हरित ग्रह प्रभाव है, इसको अच्छे से आपको याद रखना है। अगले प्रश्न में आइए कि समुदायों का पूर्ण क्रम जो क्रमशः एक निश्चित स्थान पर बदलता है क्या कहलाता है? उसको बोलते हैं दोस्तों सीयर। समुदायों का पूर्ण क्रम जो क्रमशः एक निश्चित स्थान पर बदलता है क्या कहलाता है? उसको सीयर कहते हैं, याद रखें। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे उसको मैं आपको बता दूंगा कि ये बहुत अच्छे से याद कर लीजिए। भारत में हरित क्रांति का श्रेय किसको जाता है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को जाता है। देखिए बेसिक टीचर एग्जाम 2018 में पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए क्या होगा? इंपॉर्टेंट होगा। समुद्री घास निम्नलिखित तत्वों का मुख्य तथा महत्वपूर्ण स्रोत है। ये क्वेश्चन UP TET में न जाने कितनी बार पूछा गया है दोस्तों। आयोडीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर लगाइए। अगले प्रश्न पे आइए कि डीजल, मोम, ग्रीस और कोयला में से क्या पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है? ये देखिए सीटेट से पूछ दिया गया, तो कोयला कहाँ प्राप्त हो जाएगा भाई? वो तो जीवाश्म है।
अगले प्रश्न पे आइए कि भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया। कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया भाई, जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया 2002 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, सबके लिए सतत ऊर्जा दशक पहल है, तो दोस्तों ये संयुक्त राष्ट्र संघ का पहल है, इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जैव ऑक्सीजन मांग बीओडी किसके लिए एक मानक मापदंड है? ये तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, बायो, ये जो आपका बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों में प्रदूषण के मापन के लिए, जो जल में प्रदूषण फैल जाता है उसके मापन के लिए ये होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखें। अगले प्रश्न पे आइए, पारिस्थितिकी पद छाप के माप की इकाई क्या है? इसको तो मैं कई बार आपके जो है प्रैक्टिस सेट में करा चुका हूं दोस्तों, भूमंडलीय हेक्टेयर, इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए कि ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, टेट के एग्जाम में, I think Haryana TET में पूछा गया है कि ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी जोसेफ फोरियर ने, जोसेफ फोरियर ने की थी, बहुत अच्छे से याद रखिएगा। अगले प्रश्न पे आइए, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? इसको तो आप नकार नहीं सकते हो, आपको भी पता होगा कितनी बार क्वेश्चन ये पूछा गया है दोस्तों, समताप मंडल में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले प्रश्न पे आते हैं कि इंदिरा गांधी वन्य जीव अभ्यारण्य व राष्ट्रीय उद्यान को टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है। ये बात यहाँ पे इन्होंने एक नोट के रूप में लिखी है, इसको याद रखिए कि इंदिरा गांधी वन्य जीव अभ्यारण्य व राष्ट्रीय उद्यान को टॉप स्लिप के नाम के, के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कायिक कोशिका न्यूक्लीय अंतरण प्रौद्योगिकी somatic cell nucleus transfer technology का प्रयोग क्या है? तो जंतुओं के जननीय क्लोनिंग में करते हैं इसका प्रयोग, क्लोनिंग में इसका प्रयोग करते हैं। आईएएस के क्वेश्चन थोड़ा सा आप एक नज़र देख लीजिए, हो सकता है आपके UP TET में कभी उससे मिलता जुलता क्वेश्चन पूछ दें, वो भी वो क्वेश्चन पूछेगा थोड़ा सा जो इजी होगा, बहुत ज़्यादा जो अच्छे लेवल का क्वेश्चन होगा वो UP TET में नहीं आएगा, बट आपको पता होना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं कि भारत में वृक्षाधित क्षेत्र सर्वाधिक कहाँ है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूर्वी दक्कन में जो है सर्वाधिक वृक्षाधित क्षेत्र है, इसको याद रखें। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति किसके तट के निकट पाई जाती है? ये क्वेश्चन मैं कहूँगा हाँ इंपॉर्टेंट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया के तट के निकट पाई जाती है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र सॉरी परितंत्र शब्द का प्रयोग 1935 में किसके द्वारा किया था? एजी टांसले के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट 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 है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Indian Institute of Ecology and Environment अब स्थित है, कहाँ स्थित है? ये नई दिल्ली में स्थित है, इसको याद रखिएगा। Indian Institute of Ecology and Environment कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। अगले प्रश्न पे आइए, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो दोस्तों भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू हुआ, इसको बहुत अच्छे से याद रखें, इंपॉर्टेंट है। केन्या की नोबेल पुरस्कार विजेता बंगारी मथाई किस एक में अपने योगदान के लिए जानी जाती हैं? तो दोस्तों ये धारणी विकास में अपने योगदान के लिए जानी जाती हैं, इनका नाम फिर से सुन लीजिए, बंगारी मथाई। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए।
एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणी करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? बस वही चीज़ है, आवश्यक न्यूनतम भूमि को दोस्तों बोलते हैं पारिस्थितिकी पदछाप। इस तरीके से होता है कि मानव के लिए जो उपयोगी इस तरीके से होता है, पैर की तरीके बना रहता है, तो इसका क्या हो जाएगा? पारिस्थितिकीय पदछाप। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि कार्बन क्रेडिट की संकल्पना किससे उद्भूत हुई है? तो दोस्तों कार्बन क्रेडिट की संकल्पना कोटो क्योटो प्रोटोकॉल से, किससे? क्योटो प्रोटोकॉल से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। अगले प्रश्न पे आते हैं कि अम्ल वर्षा किसके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होती है? फिर देखिए वही क्वेश्चन पूछा गया, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। मुख्य में जब भी पूछा जाए तो आपको वहाँ पे ऑप्शन में सल्फर डाइऑक्साइड ही मिलेगा। अगले प्रश्न पे आइए कि भारत में किस प्रकार का वन सर्वाधिक बृहत क्षेत्र में पाया जाता है? ये तो बहुत फेमस क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। ओके, अगले प्रश्न पे आते हैं कि जैव सुरक्षा का कार्टाजेना प्रोटोकॉल केंद्रीय मंत्रालयों में से कौन कार्यान्वित करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कार्टाजेना प्रोटोकॉल केंद्रीय मंत्रालयों में से पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के द्वारा कार्यान्वित किया जाता है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, विश्व का एकमात्र प्लवी राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? दोस्तों मणिपुर में। बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, विश्व का एकमात्र प्लवी राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? मणिपुर में या स्थित है। छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक अरण्य क्षेत्र किस वन का है? दोस्तों छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक अरण्य क्षेत्र जो है वो मिश्रित वन का है। किसका है? मिश्रित वन का है। बायोगैस गोबर गैस का मुख्य घटक, मोस्ट इंपॉर्टेंट मीथेन। बायोगैस गोबर गैस का मुख्य घटक दोस्तों मीथेन है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? वृक्षों से संबंधित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को मनाया जाता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, इंपॉर्टेंट ही है। कुछ वर्ष पहले एक कुछ वर्ष पहले तक गिद्ध भारतीय देहातों में आम तौर से दिखाई देते थे, किंतु आजकल कभी कभार ही नजर नहीं आते हैं। इस स्थिति के लिए उत्तरदायी क्या है? तो दोस्तों एक दवा होती है, गो पशु मालिकों के द्वारा रुग्ण पशुओं के उपचार हेतु एक औषधि प्रयोग की जाती है जिसको बोलते हैं डिक्लोफिनेक सोडियम। ये पशुओं को दी जाती है। अगर पशु खा करके इसको मर जाते हैं, जब इसको क्या कहते हैं गिद्ध खा लेते हैं उनको मरे हुए पशुओं को, तो 30 दिन के अंदर दोस्तों गिद्धों की मृत्यु हो जाती है। सबसे पहले पाकिस्तान में इसको देखा गया, फिर नेपाल और फिर भारत में एक एजेंसी ने इसका पता लगाया। अगले प्रश्न पे आइए कि कौन सा स्थल वनस्पति संरक्षण हेतु स्वस्थानीय पद्धति नहीं है? स्वस्थानीय बाह्य स्थानीय से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ ही जाता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, जो वानस्पतिक उद्यान होंगे वो स्वस्थानीय पद्धति के अंतर्गत नहीं आएंगे। अगले प्रश्न पे आइए कि प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण संघ द्वारा प्रकाशित रेड डाटा बुक सम्मिलित की जाती है। तो ये तो बड़ा फेमस क्वेश्चन है। केवल संकटग्रस्त पौधों एवं पशुओं की जातियों की सूची उसमें क्या की जाती है, सम्मिलित की जाती है। अगले प्रश्न पे आते हैं कि आज कार्बन डाइऑक्साइड CO2 के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश कौन है? चीन है दोस्तों। बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन आपका ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, पादप हार्मोन जो फलों को पकाने में हेल्प करता है, देखिए इथाइलिन UP TET 2019 में आया। अगले प्रश्न पे आइए, United Nations Framework Convention on Climate Change एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका संग, जिसका गठन रियो डी जेनेरिया में उन्नीस सौ बानवे संयुक्त राष्ट्र संघ के पर्यावरण और विकास सम्मेलन में किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है ये। रामसर सम्मेलन संरक्षण संबंधित था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किससे? आर्द्र भूमियों से। किससे दोस्तों? आर्द्र भूमियों से, इसको याद रखिएगा। अगले प्रश्न पे आइए कि भारतीय हाथियों के संदर्भ में सही है। दोस्तों हाथियों के समूह का नेतृत्व मादा हाथी करती है। हाथी की अधिकतम गर्भावधि जो होती है 22 माह तक हो सकती है, ये बात यहाँ पे कोई गई है, इसको याद रखें। अगला प्रश्न देखें कि कौन सा संरक्षित क्षेत्र कावेरी बेसन में स्थित है? तो दोस्तों नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, सत्यमंगल बाघ आरक्षित क्षेत्र, वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य, ये सब कावेरी बेसन में स्थित है, इनको बहुत अच्छे से याद रखें। अगले प्रश्न पे आइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 50 से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता प्रभावी हुआ। तो दोस्तों ये 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को प्रभावी हुआ। अगले प्रश्न पे आइए, भूमि जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक हैं, ये आर्सेनिक, ब्लैक फुट जिसकी वजह से होता है, पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा इससे प्रदूषित है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा UP TET में पूछा जाता है। भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक कौन है दोस्तों? आर्सेनिक है। ओके, चलिए अगले प्रश्न पे आइए कि मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन मुंह, छोटी आंत और आमाशय में से किस अंग से प्रारंभ होता है? बात यहाँ पे प्रोटीन की हो रही है तो प्रोटीन का पाचन दोस्तों आमाशय से होता है। अगर स्टार्च पूछ देता तो वो मुख से ही स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में पूछने के लिए कि ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एम्स्टर्डम में स्थित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2003 को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया, स्वच्छ जल का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया किसने? संयुक्त राष्ट्र ने 2003 को। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन वर्ष 2002 का आयोजन किया गया था, सबसे पहले उन्नीस सौ बानवे में, फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में, ये आपका जोहान्सबर्ग में 2002 में, तो इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा है? तो दोस्तों ये चिपको आंदोलन का नारा है। चिपको आंदोलन उत्तरांचल के किस जिले में मूलतः प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों चिपको आंदोलन उत्तरांचल के चमोली जिले में प्रारंभ हुआ था, न, याद रखिएगा।
टाइगर राज्य किसे घोषित किया गया? दोस्तों मध्य प्रदेश को। मेधा पाटेकर दोस्तों कौन है? एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। एशियाई बब्बर शेर कहाँ निवास करते हैं? गिरिवन दोस्तों गुजरात में निवास करते हैं। पशु पक्षियों को महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम है बूंदी शैली। याद रखिएगा, पशु पक्षियों को महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम है बूंदी शैली। अगला प्रश्न है, ओजोन परत मानव के लिए उपयोगी है क्योंकि वह सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी पर नहीं आने देती। Most important question, Bharat के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का क्या प्रतिशत है? तो 20.7 प्रतिशत है, 20.7 प्रतिशत है, लगभग 21 के आसपास कह दिया जाता है। न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी मतलब उड़ नहीं पाता है, कीवी, आपके UP TET के लिए इंपॉर्टेंट है। वैश्विक ताप की वृद्धि के लिए कौन सी गैस का योगदान अधिकतम है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार UP TET में पूछा गया, कार्बन डाइऑक्साइड। भारत का राष्ट्रीय स्तनी है, कहने की जरूरत नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बाघ। मानवीय जनसंख्या के श्रेष्ठतर जीवन यापन के लिए कौन सा कदम सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? वनरोपण। वनरोपण सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। एगमार्क एक्ट भारत में कब लागू किया गया? इसको नोट कर लीजिए, याद कर लीजिए। एगमार्क एक्ट भारत में दोस्तों 1937 में लागू किया गया। कौन सा भारतीय वैज्ञानिक यूएनईपी द्वारा father of economic ecology, father of economic ecology अभियंत है? तो वो कौन है दोस्तों? M S Swaminathan. Bharat का राष्ट्रीय जलीय प्राणी कौन है? तो बहुत ही फेमस गंगा का डॉल्फिन। मौसम विज्ञान संबंधी प्रेषण के लिए किस गैस को गुब्बारे के भरने, गुब्बारे के भरने में उपयोग लाया जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन दोस्तों, हीलियम। किसे डायनासोर का कब्रिस्तान कहा जाता है? डायनासोरस का कब्रिस्तान दोस्तों कहा जाता है, तो इसको याद रखिएगा, मोंटाना को पश्चिमी अमेरिका में है मोंटाना। अगले प्रश्न पे आइए कि डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय पार्क की स्थापना किस जिले में की जा रही है? धार मध्य प्रदेश में की जा रही है, इसको याद कर सकते हो। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी अवस्थित है जोधपुर राजस्थान में। कौन सा केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी अवस्थित है जोधपुर राजस्थान में। 19 नवंबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? UP TET के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष दिए जाने वाले इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार का आधार क्या है? पर्यावरण के क्षेत्र में सार्थक योगदान, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके लिए। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ 1986 में, ये आपको पता होगा। हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक हैं, इसको आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक हैं W M Adams, W M Adams, इनको याद रखें। अगला प्रश्न UP TET में पूछा भी गया है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है। प्रोटीन अणुओं की दोस्तों इकाई जो होती है वो एमिनो अम्ल होती है, एमिनो अम्ल। पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था दोस्तों, पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन रियो डी जेनेरिया ब्राजील में किया गया था। हाल ही में कुछ शेरों को गुजरात के उनके प्राकृतिक आवास से किस एक स्थल पर स्थानांतरित किए जाने का प्रस्ताव दिया गया था? तो दोस्तों कुनो पॉपुलर वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश, कुनो पॉपुलर वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश से याद रखिएगा। एजेंडा 21 में कितने समझौते हैं? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चार समझौते हैं, इन्हें याद रखिएगा। अंटार्कटिका में भारत के पहले एवं दूसरे शोध केंद्र का क्या नाम है? देखो पहले शोध केंद्र का नाम है दक्षिणी गंगोत्री, दूसरे शोध केंद्र का नाम है मैत्री। ये उन्नीस सौ अड़तीस से तिरासी से चौरासी या अट्ठासी से नवासी। फिर से क्वेश्चन रिपीट करता हूँ, अंटार्कटिका में भारत के पहले एवं दूसरे शोध केंद्र का नाम क्या है? दक्षिण गंगोत्री उन्नीस सौ तिरासी से चौरासी, मैत्री उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए तीनों आपको यहाँ पता चल गया है। अंटार्कटिका में भारत के तृतीय शोध केंद्र का नाम क्या है? तो भारती 2012। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन किया गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, फरवरी 2009 में। राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन किया गया फरवरी 2009 में। केंद्रीय बजट 2014 में समन्वित गंगा संरक्षण अभियान को कहा गया नमामि गंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय बजट 2014 में समन-, समन्वित गंगा संरक्षण अभियान को कहा गया नमामि गंगे कहा गया। पेयजल में, पेयजल में संख्या प्रदूषण सर्वाधिक है दोस्तों, जो पेयजल में संख्या प्रदूषण जो है वो सर्वाधिक है कोलकाता में, ठीक है, याद रखिएगा इसको। प्रदूषण युक्त वायुमंडल को किसके द्वारा शुद्ध किया जा सकता है? तो वर्षा के द्वारा दोस्तों शुद्ध किया जा सकता है। Water prevention and control of population cess act लागू किया गया 1977 में लागू किया गया, वाटर एक्ट इसको बोल सकते हो 1977 में। धूल प्रदूषण को रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष कौन सा है? तो सीता अशोक, याद रखिएगा धूल प्रदूषण को रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष है सीता अशोक। क्योटो प्रोटोकॉल दोस्तों जलवायु से संबंधित है, जलवायु परिवर्तन से संबंधित है, इसको याद रखिएगा Kyoto protocol. Green house gas प्रभाव क्या है? तो दोस्तों गैसों के वायुमंडल में जमा होने से पृथ्वी के वातावरण का जो गर्म होना है उसी से संबंधित है ग्रीन हाउस प्रभाव। ओके, अगले प्रश्न देखिए, 50 से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता, फिर से क्वेश्चन पूछ दिया गया है मार्च 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में। अगले प्रश्न पे आइए दोस्तों कि झारखंड का राजकीय फूल कौन सा है? तो दोस्तों पलास झारखंड का राजकीय फूल है पलास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रतिशत, भारत में प्रतिशत में अधिकतम वन क्षेत्र है मिजोरम में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भारत में प्रतिशत में अगर पूछे तो अधिकतम वन क्षेत्र जो है वो मिजोरम में है। ग्रीन पीस क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है, पर्यावरण समर्थकों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है ग्रीन पीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन कहाँ होता है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीलगिरी में। प्रसिद्ध पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा किस काम के लिए जाने जाते हैं? तो दोस्तों ये चिपको आंदोलन के लिए जाने जाते हैं। छोटा नागपुर के जंगल हैं पतझड़ एवं सवाना के।
टेफ्लॉन, नियोप्रीन, पॉलिस्टीरीन एवं पॉलीथीन में से कौन सा बहुलक एक थर्मोप्लास्टिक नहीं है? तो दोस्तों जो नियोप्रीन है इसमें वो जो है क्या है कि थर्मोप्लास्टिक नहीं है। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान ये आपका नागपुर में स्थित है। Biocarbon fund initiative for sustainable forest landscapes का प्रबंधन कौन करता है? तो इसका प्रबंधन विश्व बैंक करती है। हरियाली योजना किससे संबंधित है? तो जल प्रबंधन से संबंधित है, पेड़ से मत समझिएगा। हरियाली योजना संबंधित है जल प्रबंधन से। उर्वरक के अधिक प्रयोग से होता है तो मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण तीनों तरीके का प्रदूषण होता है उर्वरक के अधिक प्रयोग से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। पेरिस में कौन सा संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन हुआ? इक्कीसवां। इक्कीसवां जो है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन पेरिस में हुआ। किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? UP TET के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों राजेंद्र सिंह को जो है जाना जाता है। वाहनों में पेट्रोल के जलने से कौन धातु वायु को प्रदूषित करता है? तो ये लेड है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? तो फ्यूचर we want. इसका घोषणा पत्र में जो शीर्षक था वो था द फ्यूचर वी वांट. आगे प्रश्न है, प्राणियों को पादपों की जातियों में अधिकतम विविधता मिलती है। उष्ण कटिबंध के आर्द्र वनों में अधिकतम विविधता मिलती है। रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? कई बार क्वेश्चन देखो बार बार रिपीट होता है, इंपॉर्टेंट है इसलिए। विलुप्त के संकट से के ग्रस्त जीव जंतुओं से सबसे लंबा जीवित वृक्ष आपसे पूछा जाए दोस्तों सिकोया बताइएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में पाए जाने वाले हॉटस्पॉट दोस्तों पूर्वी हिमालय श्रृंखला, पश्चिमी घाट, सुंडालैंड, ये आपके सब क्या है हॉटस्पॉट है, इनको याद रखिएगा। आगे क्वेश्चन पे बात करते हैं कि कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बतख, मछली कौन सा दूसरे से भिन्न है? ये सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ये कौवा इसमें से भिन्न है। भारत में जैव विविधता की दृष्टि से घनी स्थान है, धनी स्थान है, तो पश्चिमी घाट दोस्तों जैव विविधता से धनी स्थान है सबसे ज़्यादा। अगले प्रश्न पे आइए, डुयोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन की कगार पे है दोस्तों, ये घास खाने की इसकी प्रवृत्ति के कारण इसको स्तनधारी, ये स्तनधारी एक मैमल है, इसको जो होता है समुद्री गाय भी बोलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय जैव विविधता विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया 2003 चेन्नई में। भारतीय राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण स्थापित किया 2003 चेन्नई में। अगला प्रश्न है, भारत में गिद्धों की कमी का अत्यधिक प्रमुख कारण, फिर से वही क्वेश्चन है दोस्तों, जानवरों में दर्द निवारक देना जिसका नाम है डिक्लोफिनेक सोडियम। अगला प्रश्न देखो, मॉरिशस में एक वृक्ष प्रजाति प्रजनन में असफल रही क्योंकि यह फल खाने वाला पक्षी विलुप्त हो गया, वह पक्षी कौन था? डोडो। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र आपसे पूछा जाता है समुद्री, इसका आंसर आता है। पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रों को क्या कहते हैं? वही बात है, जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में उल्टा, सीधा तो दोस्तों आपका ऐसे स्थल पे बनता है, तालाब में उल्टा बनता है, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक कौन से होते हैं? तो दोस्तों ये आपके जो होते हैं वो पादप प्लवक होते हैं, इनका नाम जिनको कहते हैं हम लोग फाइटोप्लैंक्टन, एक प्रकार की घास होती है, इसको ध्यान रखिएगा। इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दोस्तों दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। जुगाली करने वाले पशुओं से जिस ग्रीन हाउस गैस का निस्सारण होता है वह कौन है? तो दोस्तों जुगाली करने वाले पशुओं से जिस गैस का जो निस्तारण होता है वो है आपकी मीथेन, इसे ध्यान रखिएगा। कहते हैं भारत में अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र जिस राज्य में पाया जाता है, इसको याद रखें अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुंदाला जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र जो हाल में यूनेस्को के मानव तथा जीवमंडल तत्व में सम्मिलित किया गया है कहाँ स्थित है? तो श्रीलंका में है बुंदाला जीवमंडल, याद रखें इसको। भारत में कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? तो सौर शक्ति ये हो जाएगा इसका। अपने प्रदूषकों के कारण कौन सी नदी जैविक मरुस्थल कहलाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, दामोदर घाटी। भारत में सबसे बड़ा बाघ आवास पाया जाता है आंध्र प्रदेश नागार्जुन श्रीशैलम, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखें। आंध्र प्रदेश नागार्जुन श्रीशैलम में सबसे बड़ा बाघ आवास पाया जाता है। कहते हैं बीटी कपास जैसी किसी आनुवंशिक रूपांतरित फसल की पैदावार के लिए जिस आनुवंशिकी प्रौद्योगिकी अनुमोदन समिति की अनुमति लेनी पड़ती है वह अधीनस्थ है, तो वह अधीनस्थ है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के। भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1985 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको याद रखिएगा। राष्ट्रीय गंगा बेसिन प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? अभी हम लोग क्वेश्चन ये कर भी चुके हैं, फरवरी 2009 में। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्ष 2015 में जलवायु परिवर्तन सम्मेलन हुआ था, तो ये पेरिस में हुआ था 21वां। अगला प्रश्न है, इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक है, तो इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषण जो है वो रेडान गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेरनोबिल दुर्घटना संबंधित है नाभिकीय दुर्घटना से, ये कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा गया है। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वर्षावन में, UP TET के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ओजोन परत के क्षय को रोकने से संबंधित है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्रकाशीय वोल्टेज सेल होते हैं, सौर सेल प्रकाशीय वोल्टेज सेल होते हैं। लंबी जड़ों और नुकीली कांटों अथवा शूल युक्त झाड़ियों और लघु वृक्षों वाले संरक्षित अवरुद्ध वन समान रूप से पाए जाते हैं, तो ये पश्चिमी आंध्र प्रदेश में पाए जाते हैं। जहाँ पे जो क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा उसको आप नोट करते हुए चलिएगा। भूमंडलीय ऊष्मन की आशंका किससे बढ़ती सांद्रता के कारण बढ़ रही है? तो सिंपल सा है, कार्बन डाइऑक्साइड। कई बार घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है। वायुमंडल में ओजोन परत पराबैंगनी विकिरण से पृथ्वी पर जीवन की रक्षा करती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बट आपको पता होगा। फाइब्रिन, लेक्सॉन, नियोफ्रीन और टेफ्लॉन में कौन सा कृत्रिम पदार्थ नहीं है? तो फाइब्रॉन जो इसमें है दोस्तों वो कृत्रिम पदार्थ नहीं है।
बायोगैस बनाने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त द्रव जो होते हैं वो पशुओं का अपशिष्ट जो होते हैं उससे बायोगैस सामान्यतः बन जाती है। जल में बीओडी मान बताते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैव रासायनिक ऑक्सीकरण के लिए प्रयुक्त ऑक्सीजन की मात्रा बताते हैं। विश्व का प्रसिद्ध विश्व का प्रसिद्ध सेरेंगेती वन्य जीव वन्य प्राणी अभ्यारण्य कहाँ है? तंजानिया में है। इसको आप नोट कर लीजिए। विश्व का प्रसिद्ध सेरेंग सेरेंगेती वन्य प्राणी अभ्यारण्य कहाँ है? तंजानिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वायुमंडल में किस ओजोन क्षेत्र का पता लगाया है, वह कहाँ स्थित है? ये भी कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। तो अंटार्कटिका में ब्राजील के दोस्तों उन्होंने लगाया है। पराध्वनिक जेट प्रदूषण पैदा करता है तो ये पतला करके ओजोन O2 परत को, तो ये देखिए पराध्वनिक जेट जो प्रदूषण है वो प्रदूषण कैसे पैदा करता है, तो वो ओजोन परत को पतला करके करता है। आगे प्रश्न देखिए, पारिस्थितिक दृष्टिकोण से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच एक अच्छा संपर्क होने के लिए किसका महत्व अधिक है? तो यहाँ पे जो सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र सत्यमंगल टाइगर रिजर्व तमिलनाडु, इसका क्या है महत्व अधिक है। कीट भक्षी पौधे जिस मृदा में उगते हैं उसमें कमी रहती है, ये दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नाइट्रोजन की कमी रहती है, इसको याद रखिएगा। प्रसिद्ध क्रूगेर नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। Most important Kruger national park कहाँ स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। असम और नागालैंड के पहाड़ी वनों में पाया जाने वाले भारत का एकमात्र कपि है गिब्बन। इसको इंपॉर्टेंट आप मान सकते हो कि असम और नागालैंड के पहाड़ी वनों में पाया जाने वाला भारत का एकमात्र कपि जो है वो गिब्बन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निपेथिन्स व पौधा जो शिकार करता है कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार घड़े जैसा होता है जिसका मुख एक पत्ती से ढका रहता है। सीटेट के एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारतीय पक्षियों में कौन सा अत्यधिक संकटापन्न किस्म का है? तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये UP TET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखें। भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, गुजरात। पारिस्थितिकी निकाय में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है सौर ऊर्जा। कौन सा आहार श्रृंखला का सही क्रम है? देखिए डायटम, क्रेस्टियाई और हेरिंग, ये आपका तालाब के लिए दिया गया है। सबसे पहले डायटम, क्रेस्टियम और हेरिंग, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। वृक्षों में कौन पारिस्थितिकी मित्र नहीं है? यूकेलिप्टिस, यूकेलिप्टिस आपका जो है वो आपका वृक्षों के पारिस्थितिकी तंत्र का मित्र नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। पारिस्थितिकी तंत्र में डीटीटी का समावेश होने के बाद किस एक जीव में उसमें संभवतः अधिकतम सांद्रण प्रदर्शित होगा? तो सांप, सांप का होगा दोस्तों। दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रांति क्षेत्र क्या कहलाता है? इकोटोन। ये मैं कहूँगा UP TET के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रांति क्षेत्र क्या कहलाता है? इकोटोन कहलाता है। कहते हैं घास स्थलों में वृक्ष पारिस्थितिकी अनुक्रमण के अंश के रूप में किस कारण घासों को प्रस्थापित नहीं करते हैं? जल की सीमाओं एवं आग के कारण। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि घास स्थलों में वृक्ष पारिस्थितिक अनुक्रमण के अंश के रूप में किस कारण घासों को प्रतिस्थापित नहीं करते हैं? तो जल की सीमाओं एवं आग के कारण नहीं करते हैं। जैव विविधता का अर्थ इसको ध्यान दीजिए, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा।
किसने सर्वप्रथम बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया? Most important Walter G Rosen. Most important है दोस्तों कि किसने सर्वप्रथम बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया था? Walter G Rosen, Walter G Rosen. कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन का मूल स्रोत है वायु प्रदूषण का, ये इनका जब दहन होता है तो सबसे ज़्यादा वायु प्रदूषण होता है। फिर अगले प्रश्न पे आते हैं कि किस राज्य का समुद्री तट दक्षिण अमेरिका के विशाल ऑलिव रिडले कछुओं के निश्चल स्थल के रूप में प्रसिद्ध है? ये भितरकनिका ये आपका उड़ीसा में ही है और ये जो आपका ऑलिव रिडले कछुआ है 150 वर्षों में ऐसा बोला जाता है इनकी मृत्यु होती है, तो ये उड़ीसा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है। भारत में उपयुक्त पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए वाच्छादन हेतु न्यूनतम संतत भूमि क्षेत्र है तैंतीस प्रतिशत। इसको कहूँगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाइए। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, अगर ऑप्शन में आपको शांत घाटी मिल रहा है तो शांत घाटी केरल के शांत घाटी में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, इसको याद रखिएगा। स्वचालित वाहन निर्वातक का सबसे अवि अविशाल धातु प्रदूषक है। तो दोस्तों स्वचालित जो वाहन निर्वातक होते हैं उनका सबसे जो अविशाल धातु प्रदूषक है वो लेड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई है पचास वर्षों? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा प्रथम भारतीय राज्य है जिसने प्लास्टिक की थैलियों के उपयोग पर पूर्ण रोक लगा दी? तो वो दोस्तों हिमाचल प्रदेश है, तो इसको भी आप इंपॉर्टेंट में रखिए, हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीव विविधता के लिए बड़ा खतरा है प्राकृतिक आवासों और वनस्पतियों का विनाश तथा झूम खेती जो है वो दोस्तों जैव विविधता के लिए एक बड़ा खतरा है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ ने किसे 2011-20 के लिए दशक निर्दिष्ट किया जैव विविधता को? इसको कहूँगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नीरी स्थित है नागपुर में, हम लोग पीछे भी कर चुके हैं। जैव जैव विघटित प्रदूषक है, तो जो जैव विघटित प्रदूषण के अंतर्गत आता है वो वाहित मल आता है, कई बार इसको हम बता चुके हैं, जो जीवाणुओं के द्वारा क्या किया जाता है, नष्ट किया जा सकता है। ग्रीन मफलर संबंधित है दोस्तों ध्वनि प्रदूषण से, कई बार डिस्कस कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। मीथेन गैस उत्पादन वाला क्षेत्र दोस्तों धान के खेत से भी मीथेन गैस उत्पादित होती है, तो इसको याद रखिएगा। भारत का कितना भूभाग जल जंगल है? तो यहाँ पे 24.39%, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, बस थोड़ा सा देख लीजिए। नागालैंड के पर्वतीय क्षेत्र क्रमशः बंजर होते जा रहे हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? तो वो जितने पूर्वी क्षेत्र है वहाँ पे झूम खेती इसका एक रीजन है, तो राइट आंसर इसका जी हो जाएगा। फ्रिज में कौन सी गैस भरी जाती है? फ्रियॉन अब भरी जाती है, इसको याद रखिएगा। गिरी के एशियाई शेरों को रखे जाने हेतु किस राष्ट्रीय पार्क अभ्यारण्य का चयन किया गया है? तो दोस्तों पालपुर कुनो मध्य प्रदेश को इसका अभी किया गया है। इसको बार बार आपसे देखो यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है, इसको याद रखें। कार्बन मोनोऑक्साइड की विषाक्तता किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? तो रक्त के ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को दोस्तों प्रभावित करती है, इसको इंपॉर्टेंट है, याद रखें, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं दोस्तों कि यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी होगी? ऑक्सीजन की कमी होगी। UP TET में आया भी है क्वेश्चन शायद। सरिस्का एवं रणथंभौर किन जानवरों के लिए संरक्षित हैं? ये तो बाघ के लिए संरक्षित हैं, इंपॉर्टेंट है।
राजस्थान के हैं। जैव उपचारण से तात्पर्य क्या है? जीवों द्वारा पर्यावरण से विषैले पदार्थों का निष्कासन, उसको बोलते हैं जैव उपचारण। ओके, चलिए अगला प्रश्न क्या है? कार्बन डेटिंग का दृष्टिकोण किससे शुरू हुआ? तो कार्बन डेटिंग का दृष्टिकोण दोस्तों कोटो क्योटो प्रोटोकॉल से शुरू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मैंग्रोव ज्वरी वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है, सुंदरवन में पाई जाती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखें दोस्तों। Nitrogen oxide, nitrogen oxide, carbon dioxide, methane और ओजोन में से कौन सी एक प्राकृतिक रूप में वायुमंडल में पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ये नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड याद रखिएगा। भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया दिसंबर 2002 में, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन वल्गु, उड्डयन वल्गुल फ्लाइंग फॉक्स क्या है? तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है आपका, एक चमगादड़ है, इसको ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किसी एक प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है, तो जो व्यापक निष्कर्मता होती केवल यही उत्तरदायी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट से संबंधित संगठन आईयूसीएन है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको पता भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अगला प्रश्न है, कौन सा एक प्राणी, कौन सा एक प्राणी समूह संकटापन्न जातियों के संवर्ग के अंतर्गत आता है? तो जैसे महान भारतीय सारंग, कस्तूरी मृग, लाल पांडा और एशियाई वन्य गधा, ये दोस्तों सब संकटापन्न जाति हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ स्थित है? तो बन्नरघट्टा जैविक संस्था उद्यान बंगलुरु, इसको याद कर लीजिए। भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ स्थित है? बन्नरघट्टा जैविक उद्यान बेंगलुरु। किस राज्य ने सर्वप्रथम तितली को राजकीय तितली का दर्जा दिया? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने सर्वप्रथम तितली को राजकीय तितली का दर्जा दिया। अगला प्रश्न देखिए, अति हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणें कौन सी हैं? तो अल्ट्रावायलेट किरणें बी जो होती हैं वो सबसे ज़्यादा हानिकारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं, माजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस राज्य में स्थित है? तो जोरहट जिले के असम, असम के जोरहट जिले में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। नामदफा नेशनल पार्क है, तो नामदफा नेशनल पार्क कहाँ है? ये अरुणाचल प्रदेश में है। वन रोपण प्रक्रिया क्या है? ये पेड़ लगाने की प्रक्रिया है। क्रायो बैंक एक्स सीटू संरक्षण के लिए कौन सी गैस सामता प्रयोग की? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों एक्स सीटू, जिनको बाह्य संस्थान बोलते हैं, मतलब उनके वातावरण से बाहर उनको जीवित रखना जीवों को या पौधों को, वनस्पतियों को, तो वहाँ पे नाइट्रोजन गैस का सामता प्रयोग किया जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देहरादून में। बहुत ज़्यादा फेमस इंपॉर्टेंट। फूलों की घाटी कहाँ है दोस्तों? उत्तराखंड में, आप सभी को पता होगा। मानस पशु विहार राज्य किस में राज्य में है? असम में। मानस पशु विहार किस राज्य में? असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में खोर खुर कहाँ पाए जाते हैं? वाइल्ड एस एक प्रकार से जंगली गधे कहे जा रहे हैं, तो कच्छ के रण गुजरात में पाए जाते हैं। कौन प्रवाल विरंजक में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो दोस्तों जो वैश्विक ऊष्मन है, वैश्विक ऊष्मन जो प्रवाल उनके जो विरंजन हो रहा है उसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। एकमात्र अभ्यारण्य है जहाँ कश्मीरी महामृग हांगुल पाया जाता है, दाचीगाम। दाचीगाम इसको याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, साइलेंट वैली, साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु कौन सा है? दोस्तों साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्ट, कह रहे हैं साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु कौन सा है? तो शेर की पूंछ जैसा मैकाक, शेर की पूंछ जैसा मैकाक। अगला प्रश्न देखिए, टुमारोज बायोडाइवर्सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है या पूछा गया भी है, I think Vandana Shiva. Tomorrow's biodiversity पुस्तक की लेखिका जो है वंदना शिवा, इनको याद रखिएगा। कौन सी एक गैस धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक के लिए हानिकारक और लाभदायक होती है? हानिकारक भी है, लाभदायक भी है, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड है। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए महत्वपूर्ण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क दोस्तों तेंदुआ और चीतल के लिए क्या है? महत्वपूर्ण है। ओके, चलिए, मैंग्रोव वनों पर वैश्विक तापमान का क्या प्रभाव होगा? मैंग्रोव के विशाल क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे। मैंग्रोव वनों पर वैश्विक तापमान का क्या प्रभाव होगा? मैंग्रोव के विशाल क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे। केरल की मौन घाटी मतलब साइलेंट वैली, पादपों और प्राणियों की दुर्लभ प्रजातियां इनमें बहुत पाई जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा जैव विविधता इसमें पाई जाती है। भारत में जीव मंडलों के आरक्षित स्थलों की संख्या कितनी है? अट्ठारह है। ठीक है, अगला प्रश्न है, किसने सुझाव कितने सुझाया था कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए कारक है? तो ये मिलुटिन मिलान कोविच ने दर्शाया था, इसको याद कर लीजिए, इनका नाम है मिलुटिन मिलान कोविच। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या है कि कहाँ आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक है? मैंने अभी बताया था आपको, पश्चिम बंगाल में है। गंगा नदी में बीओडी सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है कानपुर एवं इलाहाबाद के मध्य, जहाँ पे ज़्यादा पानी गंदा होगा वहीं ज़्यादा पाया जाएगा। सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? तो ये मैंग्रोव वन की, जिन्हें ज्वारी वन भी कहते हैं। अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीव के लिए कानून, वन्य जीव के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं राष्ट्रीय उद्यान बोलते हैं। औद्योगिक बहिस्राव द्वारा किए जाने वाले जल प्रदूषण को रोकने में कौन सा अपतरण प्रभावी पाया गया है? तो जल संबूल या वाटर हाइकिंथ। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए क्या है कि किसी जल क्षेत्र में बीओडी की अधिकता संकेत देती है कि उसका जल सीवेज से प्रदूषित हो रहा है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में हाल ही में ऑयल हाल ही में आयल जयपुर समाचार पत्रों में था वह है, या तेलीय पंख तथा बिखरे हुए तेल के उपचार हेतु पारिस्थितिकी के अनुकूल विकसित प्रौद्योगिकी है। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, याद रखें। भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? मिथाइल आइसोसाइनाइड, ये तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। यूरो सेकेंड मानकों को पूरा करने के लिए अति अल्प सल्फर डीजल में सल्फर की मात्रा क्या होनी चाहिए? तो दोस्तों 0.05% या इससे कम होनी चाहिए। वाहनों में उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करने वाली उत्प्रेरक परिवर्तन की सिरेमिक डिस्क किसके स-, किसके स्तरित होती है? तो पैलेडियम, पैलेडियम। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में सर्वाधिक प्रदूषित नगर कौन सा है? तो अलंकेश्वर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्यतः पर्यावरण को परिचालन पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण और जैविक पर्यावरण में वर्गीकृत किया जा सकता है। इनमें से कौन सा एक इस वर्गीकरण का अंश नहीं है? ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया भी है, तो परिचालन पर्यावरण इसका अंश नहीं है। अगला प्रश्न है, काबुल, अबू धाबी, बर्लिन और थिम्पू शहरों में से किस एक में रेत के पहाड़, जिन्हें रेत के टीले कहा जाता है, पाए जाते हैं? ये सीटेट के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अबू धाबी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए दोस्तों, धूम कोहरा में मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला शक्तिशाली द्रव कौन सा होता है? Peroxy acetyl nitrate. Peroxy acetyl nitrate, इसको बहुत अच्छे से याद रखें। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कोलकाता में है। कहाँ पे है? कोलकाता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पूर्वी भारत का सुंदरवन एक उदाहरण है। तो पूर्वी भारत का जो सुंदरवन है दोस्तों, मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र का एक उदाहरण है। अगला प्रश्न है, आजकल वातावरण में CO2 की सघनता की मात्रा ppm में लगभग 360 ppm हो गई है। इसको याद रखिए, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नोबेल गैस में कौन सी गैस वायु में नहीं पाई जाती? ये आपके एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन। UP TET में रेडॉन गैस दोस्तों वायु में नहीं पाई जाती है। हवा में जिस गैस की मात्रा सर्वाधिक है वो सिंपल है, 78% नाइट्रोजन की। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय हम पह-, पहले भी कर चुके हैं, एम्स्टर्डम में स्थित है। दंडकारण्य परियोजना में सम्मिलित राज्य कौन कौन से हैं? तो आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा जो है वो दंडकारण्य परियोजना में सम्मिलित राज्य हैं। क्लाइमेट शब्द किस भाषा से लिया गया है? दोस्तों ग्रीक भाषा से लिया गया है इस क्लाइमेट शब्द को। अगला प्रश्न देखिए क्या है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस परत के क्षरण से संबंधित है? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दोस्तों ओजोन परत के क्षरण से संबंधित है। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ईपीए को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छाता विधान। ईपीए का पूर्ण रूप बताना है, environmental protection agency. NEA का आशय क्या है? National environment authority. कौन एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र है जो वैश्विक तापमान द्वारा सबसे पहले प्रभावित हो रहा है? तो वो दोस्तों है आर्कटिक एवं ग्रीनलैंड हिम चादर।
ओजोन बायोस्फीयर को बचाती है, ओजोन बायोस्फीयर को बचाती है, अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। हरा सूचकांक ग्रीन इंडेक्स विकसित किया गया है, विश्व बैंकों के द्वारा विकसित किया गया है। एक बायोगैस संयंत्र में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो किण्वन प्रक्रिया होती है। राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये नागपुर में स्थित है। हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक पहले भी देख चुके हैं, डब्ल्यू एम एडम्स हैं। मनुष्य के अंगों में कौन एक हानिकारक विकिरणों से सर्वाधिक दुष्प्रभावित होता है? तो आंखें सर्वाधिक दुष्प्रभावित होती हैं। आमतौर पर समाचारों में आने वाला रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन यह धारणी विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है। भारत की नदियों में किसे जैविक मरुस्थल कहा जाता है? दामोदर को। ये हम पीछे भी देख चुके हैं क्वेश्चन। सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः किसे प्रयोग किया लिया लाया जा रहा है? तो आर्जीमोन के बीज को सामान्यतः प्रयोग में लाया जा रहा है अपमिश्रक के रूप में। भारत के किस महानगर में वार्षिक प्रति व्यक्ति सर्वाधिक ठोस अपशिष्ट उत्पन्न होता है? तो दिल्ली में उत्पन्न होता है। कहते हैं कल्पसर परियोजना का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों कल्पसर परियोजना का उद्देश्य ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन, कृषि, पीने योग्य एवं औद्योगिक उपयोग में उपयोग में आने वाले जल, जल का इसका वो है आपका उद्देश्य है। अगले प्रश्न पे आइए कि यूरो नाम स्वचालित वाहनों में एक गैस उत्सर्जन की मात्रा की सीमा निश्चित करते हैं, यह गैस कौन है? तो यह गैस कार्बन मोनोऑक्साइड है। किस देश में उसके भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वनाच्छादित है? तो दोस्तों जापान, ये राइट आंसर इसका होगा। गंगा नदी डॉल्फिन की समष्टि के ह्रास के लिए शिकार चोरी के अलावा और क्या संभव कारण है? नदियों पर बांधों और बैराजों का निर्माण, संयोग से मछली पकड़ने के जालों में फंस जाना, नदियों के आसपास के फसल खेतों में संश्लिष्ट उर्वरकों और अन्य कृषि रसायनों का इस्तेमाल की वजह से ऐसा सब हो रहा है। अगले प्रश्न पे आइए कि कौन सा पकड़ने की अपनी बनावट के कारण मांस मच्छी पौधों के रूप में जाना जाता है? घटपर्णी निपेथिन्स जिसको बोलते हैं। कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए द्विक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का वर्णन भी करता है? तो ये कौन है? वो आवास क्षेत्र है। तोप चांची अभ्यारण्य कहाँ स्थित है दोस्तों? ये आपका धनबाद में स्थित है, इसको याद रखिएगा, तोप चांची अभ्यारण्य। ठीक है, सॉरी। चलिए अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, जैविक जैविक ऑक्सीजन आवश्यकता बीओडी एक प्रकार का प्रदूषण सूचकांक है जलीय वातावरण में। कहते हैं किसके क्षय होने में सबसे अधिक समय लगता है? तो प्लास्टिक के थैले को क्षय होने में सबसे अधिक समय लगता है। कहते हैं लामा लांग अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये चतरा में स्थित है लामा लांग अभ्यारण्य। उदवा पक्षी विहार कहाँ स्थित है? यह साहेबगंज में स्थित है, याद रखें।
पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जा सकता है क्योंकि वे पॉलीमर की बनी हुई होती हैं। पारिस्थितिकी संक्रमण अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग बेनेट के द्वारा किया गया था। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पारिस्थितिकी संक्रमण अवधारणा का प्रयोग सर्वप्रथम बेनेट के द्वारा किया गया था। कंगेर घाटी राष्ट्रीय वन अवस्थित है, ये छत्तीसगढ़ में स्थित है। कंगेर घाटी वन अवस्थित है आपका राष्ट्रीय वन। भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का नाम मेथिल आइसोसाइनाइड कई बार पूछा गया है। जल में अप्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ाने को क्या कहते हैं? यूट्रोफिकेशन बोलते हैं। याद रखिएगा, यूट्रोफिकेशन बोलते हैं जल में अप्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ाने को। किस देश में सर्वाधिक अम्ल वर्षा होती है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नॉर्वे में होती है। अम्ल वर्षा होती है दोस्तों कारखानों की वजह से होती है। औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है, चमड़ा उद्योग से दोस्तों होता है। मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण कहलाते हैं। most important question anthropogenic कहलाते हैं। एशियाई भूरा बादल 2002 अधिकांशतः फैला था दक्षिण एशिया में, इसको याद कर लीजिए। एशियाई भूरा बादल 2002 अधिकांशतः दक्षिण एशिया में फैला था। अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण जो जड़ जेट उड़ान होती हैं उनकी वजह से होता है। राजस्थान का वह जिला जो विश्व का अद्वितीय पक्षी अभ्यारण्य है एवं जल पक्षियों का स्वर्ग है वो दोस्तों भरतपुर है। भरतपुर इसको याद रखिएगा। पृथ्वी पर मरुस्थल होने की संभावना अधिक रहती है, 23 डिग्री अक्षांश के आसपास जो है वो वहाँ पे रहने की ज़्यादा संभावना रहती है। महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? इनका दूसरा नाम होता है दोस्तों सह्याद्रि कहते हैं। पृथ्वी की सतह से ओजोन परत की ऊंचाई लगभग 40 से 45 किलोमीटर मानी जाती है। बिहार का कौन सा शहर वन्य जीव सेंचुरी और राष्ट्रीय पार्क के लिए प्रसिद्ध है? तो ये गया, गया प्रसिद्ध है। यूरो उत्सर्जन नियम उत्सर्जन के मानक और ये एक वाहन से उत्सर्जन के लिए सीमा निर्धारित करने के पैकेज प्रदर्शित करते हैं। इसके अंतर्गत आच्छादित है carbon monoxide, hydrocarbon, nitrogen oxide. औद्योगिक प्रदूषण से भी अधिक खतरनाक होते हैं मृदा प्रदूषण। कौन सी नदी झारखंड के खमार पाट से निकलकर हुगली नदी में मिलती है? तो दोस्तों ये दामोदर नदी झारखंड के खमार पाट से निकलकर हुगली नदी में मिलती है। विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, 22 मार्च को मनाया जाता है। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी कारक है, तो देखिए अम्ल वर्षा के लिए जो उत्तरदायी कारक है वो सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। टैगा वन विशिष्टता है, टैगा वन विशिष्टता जो है ये समशीतोष्ण क्षेत्र की विशिष्टता है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि रा, राष्ट्रीय समुद्री पार्क कहाँ स्थित है? तो देखिए राष्ट्रीय समुद्री पार्क जो आपका स्थित है वो कच्छ की खाड़ी में स्थित है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि ग्रीन हाउस, प्रमुख ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी हैं? तो carbon dioxide, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon, जलवाष्प आदि, इनको याद रखिएगा। कौन प्रवाल विरंजक का सर्व सबसे प्रभावी कारक है? हम लोग देख चुके हैं अभी सागरी जल के सामान्य तापमान में वृद्धि इसका मेन रीजन है।
अंटार्कटिका क्षेत्र में ओजोन क्षेत्र का बनना चिंता का विषय है। इस क्षेत्र के बनने का संभावित कारण क्या है? तो विशिष्ट ध्रुवीय वाताग्र और समताप मंडलीय बादलों की उपस्थिति और क्लोरोफ्लोरोकार्बनों का अंतर्वाह। ठीक है, यही इसका रीजन है। अगले प्रश्न पे आते हैं कि बांधव, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ये मध्य प्रदेश शहडोल में है। अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचकांक केंद्र स्थापित किया गया तो मैनचेस्टर इंग्लैंड में। अंतर्राष्ट्रीय अम्ल सूचना केंद्र स्थापित किया गया मैनचेस्टर इंग्लैंड में। सामान्य रूप से आहार श्रृंखला की कितनी कड़ियाँ होती हैं? तो चार कड़ियाँ होती हैं। मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको होलार्ड कहते हैं। कहते हैं एपीफाइट्स वे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं यांत्रिक अवलंबन के लिए, यांत्रिक अवलंबन के लिए मतलब सहारे के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न है किस नगर के प्रदूषण, किस नगर के प्रदूषण करने वाले उद्योगों को, उद्योगों को प्राकृतिक गैस आधारित प्रौद्योगिकी में सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुसार परिवर्तित करना पड़ा था? तो आगरा। ठीक है, अगला प्रश्न है किसकी वृद्धि के लिए लवण कच्छ आदर्श स्थल है? तो देखो किसी, किसकी वृद्धि के लिए लवण कच्छ आदर्श स्थल है? तो लवण मृदोभित के लिए। आगे प्रश्न है कि क्लेवसेली, क्लेवसिएला है एक, तो ये नाइट्रोजन स्थिर करता है। क्लेवसेलिया क्या है एक आपका, इसका नाम फिर से पढ़िए, थोड़ा कठिन पढ़ने में भी लग रहा है। क्लेवसिएला है एक, ये नाइट्रोजन स्थिर करता है। कहते हैं समुद्र में, अगले प्रश्न पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समुद्र में कुल प्रकाश संश्लेषण में समुद्री पादपों का योगदान लगभग कितना है? तो नब्बे प्रतिशत है। सोलर कुकर सूर्य के किन किरणों से ऊर्जा अवशोषित करता है? तो दोस्तों ये अवरक्त किरणों से। अगला प्रश्न है रेडियो, रेडियोलोरियन किस प्रकार की ऊर्जा है? तो जो रेडियोलोरियन है ये एक प्रकार की सिलिका प्रधान ऊर्जा है। अगला प्रश्न है अगुलहास धारा चलती है, तो अगुलहास धारा दोस्तों हिंद महासागर में चलती है। विश्व में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है तो मृत सागर में पाई जाती है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। धरातल का कितना प्रतिशत भाग अवसादी चट्टानों से आच्छादित है? तीन चौथाई, याद रखिएगा तीन चौथाई। महासागर में पाए जाने वाले प्रवाल भित्तियों के विरंजक का कारण क्या है? ग्लोबल वार्मिंग, कई बार क्वेश्चन आ गया है। सूर्य का प्रभा मंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है पच्छाद स्तरीय मेघों के हिमरवों से, पच्छाद स्तरीय मेघों के हिमरवों से। वायुमंडलीय ऊष्मा का कितना प्रतिशत भाग पार्थिव विकिरण के रूप में प्राप्त है, होता है? तेईस प्रतिशत। लघु वर्धन काल का जीवोम है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, टुंड्रा। साल, सागौन और शीशम किस बायोम के वृक्ष हैं? ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। साल, सागौन और शीशम ये सब मानसूनी बायोम के वृक्ष हैं।
अगला प्रश्न है, महोगुनी रोजवुड का आबनूस किस बायोम के वृक्ष है? दोस्तों महोगुनी रोजवुड तथा आबनूस किस आयोम के वृक्ष हैं? तो ये विषुवतीय वन आयोम के वृक्ष हैं। अफ्रीका के जायरे बेसिन की कौन सी जनजाति अपना घर पेड़ों के ऊपर बनाती है? तो उसका नाम है पिग्मी। उसका नाम क्या है? पिग्मी। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग, जिसमें विश्व के पर्यावरण आंदोलन को गति मिली थी, उसके लेखक कौन थे? उसके लेखक थे दोस्तों रेचल कार्सन। Rachel Carson. One महोत्सव मनाया जाता है एक जुलाई से सात जुलाई तक वन महोत्सव मनाया जाता है। जैतून की फसल है भूमध्य सागरीय जलवायु की फसल है। विश्व के किस बायोम को प्रमुख अन्न भंडार तथा दुग्ध व्यवसाय के क्रोड स्थल की उपमा प्राप्त है? तो दोस्तों शीतोष्ण घास बायोम को। एबोनी तथा महागोनी वृक्ष संबंधित हैं, तो ये जो है दोस्तों वो आयन आय आयनवतीय सदाबहार वनों से संबंधित है, याद रखिएगा। हमारा राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। काले वृक्ष पाए जाते हैं दोस्तों जर्मनी में। पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादित होती है शैवालों से। विश्व मौसम संगठन के आकलन के अनुसार पिछला कौन सा वर्ष पिछले एक हज़ार एक सौ पचास वर्षों में सर्वाधिक गर्म रहा? तो ये 2015 वाला। कौन सा रेडियो धर्मी सबसे घातक प्रदूषक है? तो ये एस आर नाइन्टी। किस उपग्रह द्वारा ओजोन छिद्र की उपस्थिति दर्ज की गई? तो एक उपग्रह है, उपग्रह है दोस्तों निम्बस सेवन, इसको याद रखिएगा। इसके द्वारा ओजोन छिद्र की उपस्थिति दर्ज की गई। पृथ्वी पर जीवन के अस्तित्व को सबसे बड़ा खतरा है विकिरण के द्वारा। दो बड़ी घटनाएँ जिन्हें एम आई सी तथा चेरनोबिल त्रासदी नाम से जाना जाता है, कहाँ और कब घटित हुई? एक तो भोपाल उन्नीस सौ चौरासी में, एक यूक्रेन उन्नीस सौ छियासी में। किसे दक्षिणी गंगोत्री के नाम से जाना जाता है? भारत का प्रथम अंटार्कटिका शोध यंत्र केंद्र कर चुके हैं। एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? सतत विकास से संबंधित है। ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ का प्रतीक कौन सा जानवर है? जॉइंट पांडा है, ये इंपॉर्टेंट है। राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है श्रेष्ठ योगदान के लिए स्वच्छ प्रौद्योगिकी और विकास में। राजाजी राष्ट्रीय पार्क स्थित है, एस, का, किसका पार्क है? प्राकृतिक आवेश है तो एशियाई हाथी का। डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है दोस्तों ओजोन परत की मोटाई मापने में। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में स्थित है। मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर के नाम से भी प्रोजेक्ट टाइगर में सबसे पहले शामिल किया गया था? कान्हा किसली को। प्रत्येक वर्ष दिए जाने वाले इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार का आधार है पर्यावरण के क्षेत्र में सार्थक योगदान। ये क्वेश्चन पीछे हो चुका है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। एगमार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है विभिन्न वन्य जीवों की जनसंख्या के आकलन के लिए दोस्तों पक मार्ग, इसको पग मार्ग वही वही पद छाप वाली बात करी है, एगमार्क नहीं है। पेयजल को शुद्ध करने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह उपचायक ऑक्सीकारक है। विश्व वन्य जीव निधि का शुभंकर क्या है? ये पांडा है। ट्रैफिक संगठन का संबंध किससे है? तो ये जीवों तथा वनस्पतियों के अवैध व्यापार से है। भारत में यूरो मापदंड किस वर्ष लागू है? 1999 में, 1 जून 1999। इगोमार्क क्या है? पर्यावरण अनुकूली उपभोक्ता उत्पादन को नाम पात्रित करने की योजना। थट्टेकाड पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? दोस्तों ये केरल में स्थित है। उत्तर प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार स्थित है उन्नाव जनपद में। मधुमलाई वन्य प्राणी सेंचुरी किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये केरल में स्थित है। प्रसिद्ध टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? पर्यावरण सुरक्षा के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क स्थापित किया गया लखनऊ में। भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? जल विद्युत। पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन है? कार्ल रिटर, बहुत इंपॉर्टेंट है। अंटार्कटिका में भारत के तृतीय शोध यंत्र का नाम क्या है? भारतीय भी हमने पीछे देखा था। कौन सा ईसाई संत पशु पशुओं से प्रेम के लिए विख्यात है? तो असीसी के संत फ्रांसिस, ये इंपॉर्टेंट है। पुष्कर झील को स्वच्छ रखने की योजना में सहयोग दे रहा है कनाडा। ओजोन निस्सेर ओजोन निस्शेष या क्षीणता का प्रत्यक्ष प्रभाव है जलवायु परिवर्तन में। वायुमंडल कई प्रकार की गैसों के मिश्रण से बना है। पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल में मुख्यतः पाई जाती है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन पाई जाती है। मच्छर क्वायरल मच्छर क्वायल में प्रयुक्त होने वाला पाइरेथ्रिन किससे प्राप्त होता है? तो ये बीजीय पौधों से प्राप्त होता है। हाल ही में अंटार्कटिका में ये तो प्रजाति की नई कीवा टाइलेरी की खोज की गई, या किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों यह केकड़ा की प्रजाति है। अगला प्रश्न है, नर्मदा बचाओ आंदोलन का समर्थक संस्थापक कौन है? तो ये मेधा पाटेकर है। जैव प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? पंतनगर में स्थित है। वनों की कटाई पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? वो नॉर्वे बन गया है। कयाल क्या है दोस्तों? केरल के लैगून को कयाल कहते हैं। स्ट्रॉम्बेली एक है तो ये एक जागृत ज्वालामुखी है। अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है? तो अफीम का जो आपका वानस्पतिक नाम है वो पैपेवर सोमनीफेरम है, पैपेवर सोमनीफेरम है। हाल ही में शोधकर्ताओं ने पैंसठ प्रजातियों की 101 प्रकार की मकड़ियों की खोज चिनार वन्यजीव अभ्यारण्य में की। यह अवस्थित है केरल में अवस्थित है, केरल में अवस्थित है। आगे है पी P M K V Y योजना का संबंध है कौशल परियोजना एवं विकास से। हाल ही में हाइड्रोकार्बन विजन 2030 के अंतर्गत उत्तर पूर्वी भारत के लिए प्रथम तकनीकी बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? गुवाहाटी में किया गया। केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये दोस्तों मणिपुर राज्य में स्थित है। समुद्री राष्ट्रीय पार्क अवस्थित है ये खाड़ी में। पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव आयोजन हुआ उन्नीस सौ सत्तानवे में। समुद्र स्वच्छ समुद्री जल में सूर्य की किरणें अधिकतम किस गहराई तक जा सकती हैं? 200 मीटर की गहराई तक जा सकती हैं। वाणिज्य में प्राणी जात और वनस्पति जात के व्यापार संबंधी विश्लेषण trade related analysis of fauna and flora in commerce traffic के संदर्भ में विचारणीय है। ट्रैफिक का जो मिशन यह सुनिश्चित करता है कि वन्य पादपों और जंतुओं के व्यापार के प्रकृति के संरक्षण को खतरा ना हो। चलिए अगला प्रश्न है कि कुछ कारणों यदि तितलियों की जात स्पीशीज की संख्या में बड़ी गिरावट होती है तो इसका इसके संभावित परिणाम क्या हो सकते हैं? कुछ पौधों के परागकरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसके कारण बर्रों, मकड़ियों और पक्षियों की कुछ प्रजातियों की समष्टि में गिरावट हो सकती है। बायोडीजल तैयार किया जाता है, ये क्वेश्चन आपका UP TET में बहुत पूछा गया है जेट्रोफा से। evs किस संप्रेक्षण अर्थ में प्रस्तुत होता है? तो एनवायरनमेंट स्टडीज के रूप में प्रस्तुत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि बगुला तथा भैंस सहजीवी संबंध स्थापित करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला प्रश्न है, बगुला भैंस पर बैठता ही हो चुका है। घटपर्णी पौधा नेपेथिन्स जो मेढक कीड़ों, मकोड़ों और चूहों को चालाकी से फंसाकर खा जाता है। वर्षा, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है दोस्तों वायुमंडल की नमी पर निर्भर करती है। जैव विविधता को अधिकतम संकट है प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों के निवास से बहुत ज़्यादा अधिकतम संकट है। कहते हैं हरित गृह प्रभाव को वातावरण में कौन सा परिवर्तन होता है? तो हरित गृह प्रभाव से वातावरण का कौन सा परिवर्तन होता है? तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रारंभ किया गया था। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य प्रकाश है। कौन फारसी का प्रथम कवि था जिसने अपनी कविता में भारतीय पर्यावरण को चित्रित किया था? तो ये दोस्तों अमीर खुसरो थे। कहते हैं कि प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा नामक पादप प्रायः क्यों समाचारों में उल्लिखित है? जिस क्षेत्र में यह उगता है वहाँ की जैव विविधता को कम करने लगता है, इसको याद रखिएगा। विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है, सिंपल सा है। जड़ी बूटियों की रानी भारत की सबसे पवित्र जड़ी बूटी है। इस औषधि पौधे का हिंदू धर्म में महत्व है और इसका वानस्पतिक नाम ओसिमम सैक्टिमम है। इसको सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो ये दोस्तों तुलसी है। UP TET के एग्जाम में देखिए आया था। प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे निम्न में से किसे सोख लेते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड को सोख लेते हैं। भारत में पर्यावरण मंत्रालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1900 में। भारत में जैव विविधता अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? दिसंबर 2002 में। राष्ट्रीय जैव विविधता अथॉरिटी मुख्यालय कहाँ स्थित है? चेन्नई में। राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? हरियाणा का हिस्सा नहीं है। तो दोस्तों ये रहे आपके लगभग साढ़े तीन सौ प्रश्न। आपके पर्यावरण से संबंधित साढ़े तीन सौ प्रश्नों को हम लोगों ने इस वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। दोस्तों आप इस वीडियो को एक से दो बार अपने एग्जाम के पहले ज़रूर देखिए, आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगा। पर्यावरण के कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो UP TET के एग्जाम में डायरेक्ट आपके एग्जाम में यहाँ से देखने को मिलेंगे। इसी तरीके से दोस्तों UP TET की बेहतरीन वीडियोस मैं अपने चैनल पर आपके लिए कम समय में प्रोवाइड कराता रहूँगा। अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक शेयर दोस्तों जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जैसे डेली नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आज के लिए दोस्तों इतना ही रखता हूँ। फिर से कहूँगा चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए, जहाँ पर हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा सकें और आप उससे अच्छा रिवीजन कर सकें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।